प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक नेक औरत और कुत्ते का वाक़या सुनाने वाले हैं। नेक औरत पर कुत्ते से ज़िना करने का इल्ज़ाम लगा तो उसके बाद क्या हुआ और कैसे कुत्ता बोलने लगा, आइए सुनते हैं ये वाक़या। दोस्तों, पुराने दौर की ये बात है, किसी जगह पर एक बेवा औरत रहती थी जिसके शौहर का कुछ साल पहले इंतकाल हो गया था। उसका शौहर उस इलाके का मौजूद सरदार था, जिसके होने की वजह से उस औरत की भी नेक नामी के चर्चे जगह जगह मौजूद थे। सब जानते थे वो औरत बहुत पाकिज़ा ख्यालात की मालिक है और एक अच्छे इंसान की बीवी भी है और यहाँ तक कि इबादत गुजार भी है। लोग उस औरत की दुआएं लेने दूर दूर से आते थे, जो कि उन लोगों के मसले भी हल करती थी। लोग उसकी इज्जत करते थे। शौहर के होते हुए कभी किसी ने उस पर तोहमत नहीं लगाई, ना ही उंगली उठाई, बल्कि जो बुरे आदमी थे वो भी उसकी तरफ आंख उठाकर नहीं देख सकते थे। उसकी कोई औलाद नहीं थी, न सर पर किसी मर्द का अब साया था, यानी शौहर भी नहीं था, तो माँ बाप भी मौजूद नहीं थे, ना भाई था जो उसकी हिफाजत करता। वो खूबसूरत बेवा औरत अपने घर में अकेली रहती थी। वो जानती थी कि अब वो तन्हा है, शौहर का साया उसके सर पर नहीं है, तो ऐसे में अब लोग उस पर तोहमत भी लगाएंगे, उसका जीना दुश्वार भी करेंगे, उस पर मुश्किलात की पहाड़ टूटेगी। लेकिन वो अल्लाह ताला की ज़ात पर तवक्कल रखती थी, यकीन रखती थी। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह थी कि बेइंतहा इबादत गुजार थी, अल्लाह की नेक बंदी थी। वो जिस जगह रहती थी वहाँ पर एक बहुत अमीर आदमी था, जिसने उस औरत को जब पहली बार देखा तो उसका दिल उस पर आ गया था। शौहर की मौजूदगी में कभी किसी मैली आंख ने उसे नहीं देखा और ना ही कभी हिम्मत और जुर्रत की थी, क्योंकि वो घर से बाहर नहीं निकली थी। लेकिन हालात बदले तो उसको अपने कामों की वजह से घर से बाहर निकलना पड़ा। ये उसकी मजबूरी थी, क्योंकि वो मेहनत भी करती थी और अल्लाह ताला की इबादत भी करती थी। दिन में रोज़ा रखती और रात में लंबे लंबे सजदे किया करती। उसका दिल बहुत नर्म था और वो हर किसी की मदद किया करती थी। लेकिन अब तो उसको बहुत संभल संभल कर चलना पड़ रहा था, क्योंकि वो एक अकेली बेवा औरत थी। एक बार तूफानी बारिश हो रही थी तो उस तूफानी बारिश में वो काम से वापस आ रही थी कि रास्ते में बहुत सा कीचड़ था जिसने दलदल की शक्ल इख्तियार कर ली थी। उस कीचड़ में एक छोटा सा कुत्ता गिरा हुआ था, यानी कि कुत्ते का बच्चा गिरा हुआ था, जो कि दलदल में धंसता चला जा रहा था। वो जल्दी से उस छोटे से कुत्ते के पास आई। उसकी टांग जख्मी हो चुकी थी। उस औरत ने उसको अपने घर लाकर उसकी मरहम पट्टी की और उसे अपने घर में रख लिया। वो सोच चुकी थी कि मैं इसे पाल लूंगी और इसे कहीं नहीं जाने दूंगी। वो उसके साथ रहता था, लेकिन उसके नमाज वाले कमरे में नहीं जाया करता था। उस बेवा जवान औरत की जिंदगी में कोई खुशी नहीं थी, लेकिन अब उसकी जिंदगी में खुशी ही खुशी आ गई थी। ये इत्तेफाक था कि उस कुत्ते को किसी ने आज तक देखा नहीं था। बचपन से लेकर अब तक वो अंदर ही रहता, बाहर नहीं आता था। वो कुत्ता बड़ा हो रहा था। उस कुत्ते को होते हुए उसको कभी भी किसी किस्म का डर नहीं होता।
उसने शौक के लिए उसे थोड़ी ना पाला था, वो उसके सुख दुख का साथी था। जिंदगी अब सब्र और सुकून से गुजर रही थी, लेकिन अब उसको लगने लगा कि कुछ लोग उसके पीछे लगे हुए हैं। हुआ कुछ यूं कि जब वो घर से बाहर निकलती तो मर्दों की निगाहें अक्सर झुक जाया करती थी, सिवाय उस रईस आदमी के। हुआ ये कि एक दिन उस रईस आदमी ने जब उस खूबसूरत हसीन औरत को देखा तो उस पर वो फिदा होकर कहने लगा कि मुझे तो ये औरत चाहिए। उसके पास दौलत की कोई कमी नहीं थी, वो जो चाहता जब चाहता उसे खरीद सकता था, लेकिन वो औरत बहुत ही शरीफ थी, नेक थी। एक दिन उसने अपने मुलाजिम से पैगाम भिजवाया कि इस औरत से कहो कि मुझसे आकर मिले। वो औरत कहने लगी कि मैं किसी गैर मरहम से नहीं मिलती हूँ। मुलाजिम ने यह खबर आकर अपने मालिक को दे दी। वो गुस्से से पागल हो गया। उसने कहा कि आज तक किसी औरत ने मुझे इनकार नहीं किया और मेरे पैगाम को ठुकराया नहीं। मेरे पास इतना पैसा है और ये कौन औरत है जिसने मेरी इस ख्वाहिश को ठुकरा दिया, और जब मैंने पेशकश की है तो उसने कबूल नहीं किया। इस औरत से मुझे मिलना ही पड़ेगा। वो खुद ही उसके दरवाजे पर पहुंचकर दरवाजा खटखटाने लगा। उसने कहा कि कौन? उसने कहा कि इस शहर का सबसे रईस आदमी, मुझ जैसा कोई अमीर नहीं। तो कहने लगी कि मैं किसी को नहीं जानती, रईस हो, अमीर हो या कोई नवाब हो, तुम यहां से चले जाओ। उसने कहा कि देखो मेरे पास बहुत कुछ है, सब कुछ, जो कुछ तुम कहोगी मैं तुम्हें दे दूंगा, तुम्हारे कदमों में डाल दूंगा, बस एक रात मेरे साथ गुजार लो। तुम नहीं जानती हो कि मैं तुम्हारा आशिक हो गया हूं, जब से तुमको देखा है तुमको पाना चाहता हूं। वो औरत कहने लगी कि मेरा तुमसे क्या ताल्लुक है, मैं तुम्हें जानती भी नहीं और तुम कहते हो कि मैं तुम्हारे साथ ज़िनाकारी कर लूं। अरे अगर शरीफ आदमी हो तो निकाह करो। तो वो कहने लगा कि मैं तुमसे निकाह नहीं कर सकता क्योंकि मेरी वैसे भी चार बीवी है और वो नहीं चाहेंगी कि मैं तुमसे शादी करूं। वो लोग अमीर माँ बाप की बेटियां हैं और उनके आगे मैं कुछ भी नहीं कर सकता, लेकिन हाँ तुम्हें सब कुछ दूंगा पर बीवी नहीं बनाऊंगा। उस औरत ने कहा कि तुम्हें शर्म नहीं आती कि मैं तुम्हारी बीवी ना बनूं बल्कि रखेल मुझे बनाना चाहते हो? तुम चले जाओ यहां से, तुम्हारी दौलत मुझे मुतासिर नहीं कर सकती। लेकिन वो आदमी तो शैतान था, उसके अंदर खवासत थी। वो चाहता था कि बस एक बार एक रात उस औरत को हासिल कर ले। उस औरत को वह हासिल करके अपने पास तो नहीं रखता, लेकिन उसे इस्तेमाल जरूर करना चाहता था। खूबसूरत औरत से उस रईस आदमी ने कई बार मिलना चाहा, लेकिन वो ना मानी। एक दिन उसने सोचा कि मैं उसको अपने आदमी से उठवा लेता हूं। तो ऐसे में उसने अपने चंद बदमाश उसके घर में भिजवा दिए, जिन्होंने दरवाजे तोड़कर जैसे ही उसको उठाना चाहा तो उनको ऐसा लगा कि किसी ने उनको उठाकर फेंक दिया। कोई ऐसी नजर ना आने वाली ताकत थी जो उस औरत को बचा रही थी। वो डर के मारे अपने मालिक के पास हाँफते कांपते हुए आए और कहा कि हमें नहीं पता कि वो औरत कुछ खतरनाक है, वो औरत कुछ अजीब सी है, हम उसको हाथ नहीं लगा सकते। अरे हमें तो किसी ने उठाकर ही फेंक दिया।
अब हम वहाँ नहीं जाएंगे, ना ही आप हमसे काम करवाएंगे। तो ऐसे में वो रईस आदमी थक गया था। उसने कहा कि अब क्या करूं, यहां तो ये मेरे ताकतवर आदमी भी नाकाम हो गए, एक नाजुक औरत को उठा ना सके, न जाने किस ताकत की बात कर रहे हैं। अब उस आदमी ने साजिश रची और वहां पर मौजूद तीन और अमीर लोगों को अपने साथ मिला लिया और कहा कि देखो, यहां इस जगह एक हसीन खूबसूरत औरत रहती है और बेइंतहा हुस्न वाली है, औलाद भी नहीं है उसकी। मैं उसे हासिल करना चाहता था, लेकिन वो मेरे चुंगुल में नहीं फंस रही है। मैंने अपने आदमी भी भिजवाए कि शायद वो उनके काबू में आ जाए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। अब तुम लोग मेरे साथ मिलो और हम उस पर इल्ज़ाम लगाते हैं, क्योंकि उसने मुझे मना किया है। आज तक किसी औरत ने मुझे इनकार नहीं किया है और तुम लोग भी एक बार देख लो उसे। अगर वो औरत तुम्हारे काबू में आती है तो फिर हम सब बराबर मिलकर उसको बांट लेंगे। <laughs> यानी हम लोग उसके साथ ज़िना करेंगे। अब वो दूसरे आदमी भी उस औरत के पास गए और बहाने से उसे अपने जाल में फंसाना चाहा, लेकिन वो औरत तो पाक साफ थी। उसको तो पता चल गया कि ये शैतान है जो उसके साथ खवासत करना चाहता है। उसने उन सबके साथ भी कुछ ऐसा ही किया। वो लोग गिरते पड़ते उस रईस के पास आए और कहा कि सही कहा था कि वो औरत किसी की बात नहीं मानने वाली है। रईस कहने लगा कि मुझे उससे बदला लेना है, आज तक मुझे किसी ने नीचा नहीं दिखाया। अब हम मिलकर यहां पर जितने भी लोग हैं उनके दिल खराब करेंगे और उस औरत के खिलाफ उन सबको बदचलन करेंगे। सब उसकी बेइज्जती करते हैं, देखना हम उसको यहां की मशहूर तवाइफ बना देंगे। उस रईस आदमी के उकसाने पर वो तीनों आदमी उस औरत पर बदकारी का इल्जाम लगाने लगे। वो शरीफ औरत सब गुनाहों से बचती रही। वो शैतान आदमी ने उस इलाके के सारे अमीर और गरीब लोगों को भी बहका दिया। सब उसको तंग करते और उसके दरवाजे पर खड़े होकर उसको ताने दिए जाते, उसके घर में पत्थर फेंके जाते। वो सब्र से काम लेती रही, लेकिन एक बार तो हद ही हो गई। सब इस कदर अपनी हस्ती से गिर गए कि इंसानियत भी शर्म से पानी पानी हो गई। उस औरत से वो रईस इतने उखड़ गए थे कि आपस में इत्तेफाक तो कर ही लिया था, यानी दोस्ती कर ही ली थी। उन्होंने मिलजुल कर एक झूठी बात सारे शहर में मशहूर कर दी कि वो औरत अपने कुत्ते के साथ ऐसा काम करवाती है जो बदकारी का काम कहलाता है। एक साफ सुथरी औरत पर ऐसा वाहियात और गंदा इल्जाम था कि उस मोहल्ले की औरतें तक मुंह खोलकर तौबा तौबा करने लगी कि तभी की औरत शादी क्यों नहीं करती है, कुत्ता जो पाला हुआ है। अब जिस औरत की पूरे इलाके में सखावत, इबादत, दरिया दिली और नेकनामी की वजह से लोग इज्जत करते थे, वो सब उसको पत्थर मारने लगे और उसने घर से निकलना छोड़ दिया। उसका वो कुत्ता जो कि इसकी हिफाजत के लिए ही था, उसको किसी ने देखा भी नहीं था। उस कुत्ते की आंखों में भी आंसू आ गए। दर्द से एक बेजुबान जानवर भी रो पड़ा कि एक पाकिज़ा औरत पर इस तरह इल्जाम तराशी की जा रही है। लेकिन वो लोग उस पर बराबर इल्जाम लगाते रहे। उस औरत के सब्र की इंतहा हो गई थी। उसने एक दिन अल्लाह ताला से दुआ की कि या अल्लाह रब करीम, मैंने हमेशा सब्र किया, तेरी शुक्रगुजार बंदी बनी रही, मैंने कभी तेरी नाफरमानी नहीं की, लेकिन तू मुझे माफ़ कर दे। मुझसे कौन सा ऐसा गुनाह हो गया है कि कुत्ते के साथ मेरी हिरफाकत बताई जा रही है। ये तो इंसानियत के तहत मैंने काम किया, एक कुत्ता जो मेरी मखलूक है, जिसको तूने पैदा किया है, उस पर मैंने रहम खाकर उसे अपने घर पर रखा, अपने बच्चों की तरह उसे पाला, उसकी परवरिश की। आज उसके साथ मुझ पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि मैं जिनाकारी कर रही हूँ। या अल्लाह किसी ऐसे इंसान को भेज दे जो कि सही इंसाफ कर सके, जो मेरे किरदार की गवाही दिला सके, और या अल्लाह इस सारी दुनिया देखे। सारी रात वो औरत दुआ मांगती रही। अल्लाह ताला ने उसकी दुआ कबूल की। अब यहाँ पर वो चारों बदकार आदमी जो कि उस औरत को नीचा दिखाने के लिए हर मुमकिन हद तक कोशिश कर चुके थे, उन्होंने पूरे मोहल्ले को मिला लिया और कहा कि सुना है कि यहाँ पर कोई काजी है जो कि सही फैसला करते हैं। किसी ने कहा कि हाँ, यहाँ एक बहुत बड़े अल्लाह वाले रहते हैं जो कि नेक बनते हैं और इंसाफ भी करते हैं। लोगों के पास जो परेशानियां हों, कैसे भी मसले हों, सब उनके पास ही आते हैं। तो उस रईस ने कहा कि फिर तो मेरी बात भी सुनेंगे, चलो यार चलते हैं, देखते हैं वो हमारे लिए क्या फैसला करेंगे। उसके तीन साथी कहने लगे कि हम तो कहते हैं कि उस औरत को भी साथ ले चलो। वो कहने लगा कि नहीं, पहले हम उनको सारी सूरत हाल बताएंगे, फिर वो जो फैसला करेंगे वही होगा, और मुझे उम्मीद है कि हमारे हक में ही फैसला होगा <laughs> और हम उस औरत को शहर से बाहर निकालने में कामयाब हो जाएंगे। अब उसी शाम को चारों खबीस रईस आदमी पूरे मोहल्ले के साथ अल्लाह वाले काजी के दरबार में पहुंचे और सब झूठी कहानी सुना दी कि ये औरत एक फाहिशा औरत है और एक कुत्ते तक को नहीं छोड़ा, इंसान तो क्या, इसने कुत्ते तक को नहीं बख्शा। हम चाहते हैं कि इसे हमारे मोहल्ले से निकाल दिया जाए, इसको रज़म किया जाए, यानी इसको पत्थर मारे जाए, संगसार किया जाए, इसको लहूलुहान कर दिया जाए। ऐसी औरत की सजा सिर्फ पत्थर ही है। अल्लाह वाले जो कि अल्लाह के इतने नेक और प्यारे बंदे थे, उन्होंने कहा कि ये जरूर झूठ बोल रहे हैं, दाल में कुछ काला है, पहले मुझे खातून को बुलाना पड़ेगा, उससे मिलना पड़ेगा। आपने एक आदमी को हुक्म दिया कि जाओ उस औरत को बुला कर लाओ। काजी का आदमी पहुंचा खातून के पास और पैगाम दिया कि वक्त के काजी अल्लाह वाले तुम्हें बुला रहे हैं, वो साहिब इल्म है, उनको एक बेहद कीमती फैसला करना है। वो कहने लगा कि मुझे नहीं पता। वो उस आदमी के साथ काजी के दरबार में पहुंची। ये बात वो चारों आदमी नहीं जानते थे कि काजी साहब ने औरत को एक अलग जगह बुलाकर कहा, मुझे बताओ कि क्या तुमने ज़िना किया है, और वो भी एक कुत्ते के साथ। उसको ये सुनकर बहुत दुख हुआ। उसने कहा कि आप तो खुद ही अल्लाह के नेक बंदे हैं, साहिब इल्म हैं, आपको पता चल ही जाएगा, आप इंसाफ कीजिएगा। अल्लाह ताला इंसाफ पसंद लोगों को ही पसंद करता है। काजी साहब समझ गए कि वो औरत सच कह रही है। ऐसे में आप वापस दरबार में आए और हुक्म दिया कि इन चारों को अलग अलग कर दो। पहले हम हर एक आदमी से अलग अलग पूछेंगे, फिर इन चारों की गवाही लेंगे। आपने सबसे पहले उसी आदमी को बुलाया जो कि वही रईस आदमी था। उसको अपने पास बुलाकर आपने उससे पूछा कि जिस कुत्ते से औरत ने ज़िना किया है उस कुत्ते का रंग कैसा था। पहले तो वो गड़बड़ाया कि आज तक कुत्ते को देखा नहीं था। फिर उसने बोलना शुरू किया, अब वो काले रंग का कुत्ता है।
अल्लाह वाले ने फिर दूसरे को तन्हा बुलाया और उससे भी यही सवाल किया। कुछ देर सोचकर उसने खुद ही कह दिया कि कुत्ते का रंग सुर्ख यानी कि गहरा लाल रंग है। तीसरे को अल्लाह वाले ने बुलाया और उससे पूछा कि तुम जिस औरत को फाहिशा कहते हो और कहते हो कि वो जानी है, जरा बताओ कि वो कुत्ता किस रंग का था। उसने कहा कि मैं ना जानूँगा तो और कौन जानेगा, उस कुत्ते को कौन पहचानेगा। उस कुत्ते का रंग खाकी है, यानी कि जमीन के रंग से मिलता जुलता है। अल्लाह वाले काजी ने आखिरी आदमी को भी बुला लिया और उससे भी यही सवाल किया। चौथे ने कहा कि मैं तो अंधेरे में भी उस कुत्ते को पहचान सकता हूं, उस कुत्ते के रंग को मैं बखूबी जानता हूं, उसका रंग सफेद है। अब आप रहमतुल्लाह अलैह ने उस औरत को दरबार में तलब किया। सब आंखें फाड़े उस औरत को देख रहे थे, यहां पर ये कब से आ गई। उसके साथ उसका कुत्ता था और उस कुत्ते का रंग न तो सफेद था, न लाल था और न ही काला था और न ही खाकी था, बल्कि उसको अल्लाह पाक ने ये सारे रंग एक साथ दे दिए थे। यानी कि कहीं से वो कुत्ता लाल था, कहीं से वो काला था और कहीं से वो खाकी था और कहीं से वो सफेद था। अल्लाह वाले बहुत ही तैश में आ गए। उन्होंने कहा कि अगर तुम लोग सच बता देते, झूठा इल्जाम नहीं लगाते, तो तुमको सजा नहीं दी जाती। वो कहने लगे कि हम सच ही कह रहे हैं, आप मेरी बात को माने, लोग मेरी बात पर यकीन करते हैं, इसको संगसार करें, इसको रज्म करें। तो ऐसे में आप रहमतुल्लाह अलैह को गुस्सा आ गया। आपने कहा, अच्छा तुम कहते हो कि तुम सच कहते हो, लेकिन तुम सब ने ही इस औरत की गवाही दे दी है। अब एक और गवाह मौजूद है जिसने इसकी गवाही नहीं दी है। तो ऐसे में वो तंजिया मुस्कुराहट के साथ कहने लगा, अच्छा इस औरत की गवाही देने के लिए कौन नया आदमी पैदा हो गया है? हम सब तो इसको मिलकर कह रहे हैं और यही सच है। अल्लाह वाले ने कहा कि नहीं, आदमी या इंसान नहीं बल्कि जानवर है। जानवर <laughs> जानवर कब बोल सकता है? तो आपने कहा इसी कुत्ते से इसकी गवाही ली जाएगी। तुम कहते हो कि ये कुत्ता नहीं बोल सकता, अब देखो अल्लाह के हुक्म से ये बोलेगा अपने अल्लाह का नाम लेकर। उस कुत्ते से कहा कि तू इस मालकिन का नमक खा चुका है, इसने उस वक्त तुझे उस जगह से उठाया जब तू दलदल में फंस चुका था। अगर ये तुझको वहां से नहीं उठाती, तेरी मरहम पट्टी नहीं करती, तो तू आज जिंदा नहीं बचता। तुम तो फरमाबरदार हो ना, गवाही दो अपनी मालकिन के लिए। ये औरत कितनी पाक और साफ है, और अगर गुनहगार है तो ये भी बता दो इनके सामने। तो ऐसे में अल्लाह के हुक्म से वो कुत्ता बोलने लगा। उसने कहा कि ये औरत तो बहुत ही साफ सुथरी है, अल्लाह ताला ने इसको बहुत आला दर्जा दिया है, ये कमाल की पाकिज़ा औरत है, इसकी तन्हाई भी पाक है। संगसार अगर करना है तो इन सबको करो। अल्लाह वाले ने फैसला कर दिया कि इस नेक औरत पर यह तोहमत है, इल्ज़ाम है और इसके साथ झूठ बोला गया है। किसी पाकिज़ा शरीफ नेक किरदार की औरत के साथ ऐसी बातें करना, ऐसे इल्ज़ाम लगाना, लोगों को मजबूर करना कि इसको तकलीफ पहुंचाई जाए, और जिस शख्स ने यह काम किया है वो जहन्नमी है। अल्लाह ताला उसको कभी माफ नहीं करता।
अब यह फैसला आखिरी है कि इन चारों को रस्म किया जाए। इन लोगों को माफी नहीं है। सारे शहर वाले सुन लो, तुम लोग यहां पर जमा होना, यह फैसला जिंदगी में कहीं नहीं देखा होगा तुमने। इसी वजह से आज ये दरबार इसी बात की गवाही देता है कि इन चारों को सबके सामने उल्टा लटका दिया जाए और फिर इनको पत्थर मारे जाए। शहर का हर फर्द इनको मिलकर पत्थर मारेगा और फिर सरेआम बीच चौक पर लटकाकर इन चारों को कत्लेआम कर दिया जाए। सारे शहर वाले हाँ में हाँ मिला रहे थे। सब इस नेक काम को करना चाहते थे। वो औरत ज़ारो कतार रो रही थी कि किस तरह से अल्लाह ने उसको बचाया, किस तरह से उसकी इज्जत बचाई, हिफाजत की। वो कुत्ता भी उसके साथ रो रहा था। अब वो चारों बिदक गए। उन्होंने कहा कि अल्लाह के नेक बंदे, हमें माफ कर दे, हमें माफ कर दे, हमसे गुनाह हो गया है, ये हमारी बहन है, हमने इसके साथ बहुत बुरा किया और बुरा कहा, हमें माफ कर दे, हम आइंदा इसको कुछ नहीं करेंगे। अल्लाह वाले ने कहा कि अब तुम्हारा फैसला हो चुका है और इस दरबार में जो फैसला होता है वो अटल फैसला होता है, तुम्हारी माफी नहीं। तुमने इस औरत के साथ बहुत बुरा किया और फिर उसके बाद उन्हें सजा दे दी गई। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज।